क्लास टेंथ का सेकंड सीटिंग का ये मल्टीपल चॉइस का ये Answer Key है जो कि सेट डी का है। यहाँ ध्यान से देखिएगा और मिलाते जाइएगा और जितना आंसर होगा आपका, जितना सही होगा वो कमेंट बॉक्स में प्लीज़ इसको बताइएगा। यहाँ देखिएगा एक का हो जाएगा बी, जब आप मध्य बिंदु निकालिएगा तो मध्य बिंदु का फॉर्मूला होता है x one plus x two by two और y one plus y two by two. ठीक है, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन दो नंबर है, यानी इसका क्या निकालना है, केंद्रक का फॉर्मूला भी बताया था। केंद्रक का फॉर्मूला होता है x one plus x two plus x three by three और y one plus y two by y three by y one plus y two plus y three by three. ठीक है, ये फार्मूला जब भरिएगा तो आपका दो का आपका आंसर हो जाएगा सी। सी आप मार लीजिएगा टिक, सी आपका आंसर होगा। ठीक है, तीन नंबर क्वेश्चन देखिएगा, तीन नंबर का आपका डायरेक्ट आंसर ही आप देखिए क्योंकि समय बहुत कम है। यहाँ देखिए चार नंबर का आपका ऑप्शन हो जाएगा, चार का हो जाएगा आपका बी। जब आप निकालेगा बीच की दूरी का फार्मूला तो बीच की दूरी से आपका निकल जाएगा। पाँच नंबर का विभाजन सूत्र का फार्मूला क्या होता है, तो देखिएगा ये होता है, आपको समझाए थे बहुत बेहतरीन तरीका से। ठीक है, यहाँ पे देखिएगा आपका क्वेश्चन नंबर कितना था, ये ये वाला आपका पाँच नंबर था और ये छः नंबर क्वेश्चन है। छः नंबर का आंसर आपका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए सात नंबर क्वेश्चन, सात का आपका ऑप्शन हो जाएगा सी, तीन रेशियो, क्योंकि तीन तरीका नौ और चार चौका सोलह, जब निकालिएगा तो ऐसे ही होगा। आठ नंबर का आपका आंसर हो जाएगा ई, छः मीटर स्क्वायर एरिया है तो मीटर स्क्वायर में रहता है। यहाँ नाइन नंबर क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन क्या बताए थे आपको, ये डी। अगला क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पे दस नंबर होगा, यहाँ पे दे दिया है कि गोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर होता है, और यहाँ पे इसका व्यास निकालना है तो दस का आपका हो जाएगा बी, चौदह हो जाएगा, क्योंकि त्रिज्या सात होगा तो व्यास हो जाएगा चौदह। ग्यारह नंबर का होगा यहाँ पे, ये अनगिनत हल कब होता है, जब ए वन बट्टा ए टू, बी वन बट्टा बी टू और सी वन बट्टा सी टू सब आपस में बराबर हो, यानी एक दूसरे का सब भाई भतीजा लगता है। यहाँ अगला देखिए बारह नंबर, बारह नंबर क्वेश्चन है, बारह का हो जाएगा आपका सी, क्योंकि ज़्यादा है समय नहीं। यहाँ देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन, यहाँ पे दो त्रिभुज दिया है और उसका दोनों का एरिया दे दिया है और यहाँ पे इसका ऊंचाई दे दिया है, तो आपको पता होना चाहिए कि थ्योरम के अकॉर्डिंग किसी भी भुजा का वर्ग उसका क्षेत्रफल के अनुपात के बराबर होता है। ठीक है, तो यहाँ पे तेरह का आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, तेरह का बी, यहाँ थ्री पॉइंट फाइव कटा के आप देख लीजिएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन है, चौदह का आपका हो जाएगा सी, ये भी आप निकालिएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन का आपका ऑप्शन हो जाएगा बी। सोलह नंबर देखिए, सोलह नंबर यहाँ पे समबाहु त्रिभुज दे दिया, इसका परिमिति निकालने के लिए पहले समबाहु त्रिभुज का ही फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, तो सोलह का आपका हो जाएगा बी। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, बारह सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक अर्धवृत्त की कुल परिमिति होगी, तो यहाँ पे परिमिति आप निकालिएगा तो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आएगा आंसर। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे, तो देखिए वलय का क्षेत्रफल ही हो मतलब निकालने के लिए होता है, ये क्या होता है, पाई इंटू आर एस, बड़का आर स्क्वायर और छोटका आर स्क्वायर माइनस में होता है, ये आप देख लीजिएगा। ठीक है, अट्ठारह नंबर का क्या होगा, अट्ठारह का सी। ठीक है, उन्नीस नंबर देखिए, उन्नीस नंबर यहाँ पे दिया है, यहाँ पे किसी वृत्त का केंद्र आठ सेंटीमीटर लंबी जीवा का न्यूनतम है, तो उन्नीस नंबर का आपका हो जाएगा सी, ये निकाल लीजिएगा। उसके बाद से बीस नंबर यहाँ पे दिया है कि दो वृत्त का क्षेत्रफल का अनुपात दे दिया है, उसकी परिधि का अनुपात पूछा गया है, तो जब आप फार्मूला निकालिएगा तो तीन तरीका नौ और दो दूना चार, यानी कि ये हो जाएगा आपका। इक्कीस नंबर को ये हो गया बीस नंबर। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, इन दोनों का लसा यानी लघुत्तम समापवर्तक यहाँ पे दे दिया गया है, यहाँ पे सत्ताईस एवं सत्ताईस एवं इसका लसा एक सौ बासठ है, तो एक संख्या चौवन है। इक्कीस नंबर का आपका ऑप्शन हो जाएगा डी, एट्टी वन निकलेगा। यहाँ पे देखिए अब बाईस नंबर क्वेश्चन, बाईस नंबर का इसका मौसा निकालना है यानी महत्तम निकालना है, तो आपका बाईस का हो जाएगा ए। तेईस नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे किसी धनात्मक पूर्णांक क्यू के लिए प्रत्येक धनात्मक विषम का रूप होगा, तो विषम तो यही होगा, ठीक है। यहाँ क्यू का मान कुछ भी भरिएगा, गुणा करके वन जोड़ेगा तो विषम ही आएगा। यहाँ पे आपका चौबीस नंबर क्वेश्चन है, प्रत्येक परिमेय संख्या एक वास्तविक संख्या होता है, ये तो सही है भाई, ठीक है। यहाँ पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, बाईस बटा सात क्या है, बट्टा में है तो परिमेय संख्या है। यहाँ पे द्विघात बहुपद के शून्यकों की संख्या कितना होता है, तो दो होता है, घात दो यानी आंसर भी दो। निम्नलिखित में से कौन सा बहुपद नहीं है, तो ये वाला सी बहुपद नहीं है। यहाँ पे देखिए आपका आपका दे दिया पी एक्स बराबर G X Q X into G X, अट्ठाईस नंबर, तो ये आपका ऑप्शन इसमें बी सही है, चार आंसर होगा, ठीक है। उनतीस नंबर दे दिया आपका, एक शून्य एक दे दिया, उसका गुणनखंड पूछ रहा है उनतीस नंबर में, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे बी, ठीक है। यहाँ माइनस में इधर जाएगा तो प्लस में, ठीक है, बी हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे बी ऑप्शन होगा, ठीक है। X square minus four x plus one का शून्य अल्फा इंटू बीटा इसका निकालना है, तो यहाँ तीस नंबर का हो जाएगा आपका ऑप्शन बी सही। यहाँ देखिए इकतीस नंबर का आपका ऑप्शन हो जाएगा सी। बत्तीस नंबर हो जाएगा आपका, इकतीस नंबर का सी होगा, इकतीस किधर इकतीस का सी मारिएगा आप ऐसे। बत्तीस नंबर का भी होगा आपका सी आंसर, बत्तीस का आप सी मार लीजिएगा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट, ये सब आप पढ़ चुके हैं, आपको बताया जा चुका है। मल्टीपल चॉइस अगर आप किए हैं तो बहुत बेहतरीन तरीका से आपका रिजल्ट होगा। बताइए इसका यहाँ पे लिखा है कि यदि किसी खेल को जीतने की प्रायिकता 0.4 है, 0.4 है तो हटाइएगा तो ये 10 होगा, यानी 10 बार खेले हैं तो 4 बार चांस है, तो हारने का चांस कितना होगा, 6 बार, यानी पॉइंट छः आपका सी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे है पैंतीस नंबर, पैंतीस नंबर क्वेश्चन यहाँ देखिएगा, दो सिक्कों को अगर आप उछाल रहे हैं, ठीक है, तो एक भी शीर्ष नहीं आने की प्रायिकता क्या होगा, तो आपका एक बट्टा चार होगा, ठीक है। यहाँ पे हो जाएगा आपका एक बट्टा चार पैंतीस नंबर का बी। यहाँ हो जाएगा छत्तीस नंबर, देखिए छत्तीस का हो जाएगा आपका बी।
सैंतीस नंबर है, सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, स्पर्श रेखा वाला है, ये भी हम कई बार बता चुके हैं, मल्टीपल चॉइस में बता चुके हैं। अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। सैंतीस का आपका ऑप्शन हो जाएगा ए। अड़तीस का यहाँ पे देखिए, अड़तीस का हो जाएगा बी। उनतालीस नंबर हो जाएगा आपका, ग्यारहवां पद का योग निकालना है तो ये आपका ऑप्शन दो सौ बयालीस होगा बी। यहाँ चालीस नंबर क्वेश्चन देखिएगा, यानी कि अर्धवृत्त का त्रिज्या दिया है तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल इसका क्या होगा, तो यहाँ आपको पता होगा अर्धगोला का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, एक हज़ार चक्कर लगाने में एक पहिया अट्ठासी किलोमीटर तय करता है, तो बताइए इस पहिए का व्यास क्या होगा। व्यास जितना होगा उतना चक्कर लगाएगा, यानी कि यहाँ पे इकतालीस नंबर का आपका ऑप्शन हो जाएगा डी। यहाँ देखिए बयालीस नंबर कॉस नब्बे माइनस थीटा साइन थीटा। यहाँ तिरालीस नंबर क्वेश्चन है, थीटा का मान अगर आप पैंतालीस भरते हैं तो आपका ऑप्शन सी जीरो आएगा, ठीक है। यहाँ देखिए चौवालीस नंबर रूट टू किसके बराबर होता है, तो बताइए रूट टू किसके बराबर होता है, वैल्यू भरिएगा तो कॉस कॉसेक पैंतालीस का मान होता है, ठीक है। यहाँ पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, इसका हो जाएगा एक्स हमेशा बड़ा होगा वाई से। यहाँ देखिए छियालीस नंबर क्वेश्चन है, छियालीस नंबर का आपका ऑप्शन हो जाएगा सी सही, थ्री आंसर आएगा। सैंतालीस नंबर है, पी का मान निकालना, पी इतना बराबर पी है तो साइन अड़तालीस का मान कितना होगा, यानी कि आपका सैंतालीस नंबर का हो जाएगा सी ऑप्शन। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, जब टेन थीटा बराबर आपको दे दिया है बारह बट्टा पाँच, तो ये ऐसे करके आप निकालिएगा, इधर बारह इधर पाँच, और जब कर्ण निकालिएगा तो अड़तालीस नंबर का आपका ऑप्शन क्या होगा, बी हो जाएगा, बारह बट्टा तेरह, ठीक है। यहाँ देखिए, यहाँ पे जब क्वेश्चन है इसको जब सॉल्व कीजिएगा टेन थीटा बराबर पी बाई क्यू के हिसाब से, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे फोर्टी नाइन नंबर का डी हो जाएगा, ठीक है। फिफ्टी नंबर देखिए, जब ये सॉल्व कीजिए तो सॉल्व करने के बाद अंततः इसका वन आंसर आएगा, के का मान हो जाएगा प्लस माइनस चार। यहाँ देखिए ये आपका हो गया, आप कितना नंबर क्वेश्चन था इक्यावन, ये है बावन नंबर। बावन नंबर में जब इसको सॉल्व कीजिएगा तो एक्स इंटू वाई आपका डी यानी माइनस थ्री होगा। तिरपन नंबर क्वेश्चन यहाँ पे इसका मूल निकालना है और मूल होंगे तो मूल निकालने के लिए बीच को तोड़ा जाता है दो हिस्सा में, यानी कि तिरपन का आपका हो जाएगा आंसर ए, एक आएगा माइनस सिक्स और एक थ्री। ये क्वेश्चन है इसका मूल की प्रवृत्ति है कि नहीं, तो ये प्रकृति ज्ञात करने के लिए d बराबर b square minus four A C पर जब आप चेक कीजिएगा तो यहाँ पे हो जाएगा आपका अवास्तविक, यानी माइनस में इसका आंसर आएगा। यहाँ देखिए कौन सा समानांतर श्रेणी है या नहीं है, यानी पचपन नंबर है तो पचपन पर बी होगा क्योंकि घटाने के बाद इसका सारा अंतर बराबर नहीं आएगा। यहाँ पे देखिए छप्पन नंबर का हो जाएगा आपका बी। संतावन नंबर यानी इसमें से कौन सा शून्य के बराबर यहाँ पे यहाँ पे बोले जा रहे कौन सा पद शून्य होगा, तो ए एन को शून्य मान लीजिएगा, ए दिया ही है, घटाइएगा तो यहाँ डी निकलेगा, यानी संतावन का आपका हो जाएगा बी, आठवां पद होगा।
यहाँ देखिए संतावन अंठावन नंबर क्वेश्चन, इसमें चौथा पद निकालना है तो यहाँ पे आप इसे ए और डी आप पता ही है, घटाइएगा तो डी निकल जाएगा और ए फोर निकालिएगा तो फिफ्टी एट का हो जाएगा एक सौ बारह रूट में। यहाँ देखिए फिफ्टी नाइन का हो जाएगा आपका question option number B four by three. यहाँ पे सिक्सटी का हो जाएगा, फॉर्मूला आपको पता होगा योगफल का, तो ये होता है सी एन बाई टू वाला। यहाँ वाई अक्ष का समीकरण होता है तो इकसठ का आपका इकसठ का आपका सी होना चाहिए, ठीक है, सी ही होगा, इकसठ का सी। एक मिनट, वाई अक्ष का समीकरण है तो वाई अक्ष का समीकरण के हिसाब से x बराबर अगर जीरो होगा तो वाई अक्ष का समीकरण होगा। यहाँ देखिए यहाँ पे लिखा है बासठ नंबर, दो घनों के आयतनों का अनुपात एक अनुपात सत्ताईस है, ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका एक अनुपात सत्ताईस, तो तीन तरीका नौ तीन सत्ताईस, यहाँ पे एक अनुपात नौ हो जाएगा। बासठ नंबर का ए, बासठ का आपका हो जाएगा एक सी हो जाएगा। तिरसठ नंबर का देखिए, एक गोला जिसकी त्रिज्या टू आर है तो आयतन निकालिएगा गोला का, तो आपका फोर बाई थ्री के अकॉर्डिंग जब आप निकालिएगा तो आपका हो जाएगा बत्तीस पाई आर क्यू. तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, इसका क्या निकालना है, माध्य दिया है और एक्स का मान निकालना है, तो चौंसठ का आपका हो जाएगा बी, यानी चौदह निकलेगा, निकालिएगा तो। पैंसठ नंबर इसका माध्यिका निकालना है तो पैंसठ का आपका हो जाएगा ए, सोलह इसका माध्यिका निकलेगा, बीच वाला पहले इसको एक फॉर्म में सजा लीजिएगा असेंडिंग या डिसेंडिंग में, उसके बाद बीच वाला हो जाएगा सोलह। बहुलक जो बहुत बार है तो बहुत बार इसमें पच्चीस होगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, बहुलक हो जाएगा। यहाँ आंकड़े का परिसर निकालिए, परिसर कैसे निकालते हैं, सबसे बड़ा संख्या और सबसे छोटा संख्या को घटाइएगा, तो घटाने के बाद आपका जो भी आंसर होगा यानी कि सी आपका ऑप्शन यहाँ सही होगा। यहाँ देखिए अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, इसका क्या वर्ग चिन्ह निकालना है, तो यहाँ पे क्या किया जाता है, ऐड करके बट्टा टू कर दो तो एक सौ चालीस हो जाए। यहाँ पे देखिए तो माध्य निकालना है, इसका माध्य दे दिया है छः और चार लगातार विषम संख्याओं का माध्य आपका नाइन होगा, सबसे बड़ी संख्या निकालना है इसका तो नाइन ही होगा। यहाँ सत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, सत्तर नंबर जो क्वेश्चन है आपका ऑप्शन परिसर होगा, क्योंकि इसमें कौन नहीं होगा तो ये होगा, ये होगा और माध्यिका होगा, लेकिन परिसर नहीं होता है। यहाँ अगला क्वेश्चन है इकहत्तर नंबर, इसका आपका ऑप्शन हो जाएगा cosec theta minus cot theta, इकहत्तर का सी होगा, ठीक है, इकहत्तर का सी। अगला क्वेश्चन देखिए बहत्तर नंबर है, यहाँ जब इसको निकालिएगा तो इस हिसाब से आपका थर्टी डिग्री नहीं बहत्तर का ये आपका ऑप्शन सही है। सेवेंटी थ्री नंबर देखिए, सेवेंटी थ्री नंबर यहाँ पे जब इसको आप सॉल्व कीजिएगा सेक तीस और कॉसेक साठ का मान भर करें तो उसके बाद से यहाँ ऑप्शन यहाँ एक आएगा आपका। जब इसको सॉल्व कीजिएगा थर्टी फोर को तो चौहत्तर नंबर का ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी थ्री आंसर आएगा। यहाँ वैल्यू पुट करके निकालेगा सेवेंटी फाइव नंबर तो आपका ऑप्शन होगा D two sorry cos two beta आएगा। बताइए इसमें भुज कौन है, तो एक्स वाला को भुज कहते हैं और वाई वाला को कोटि कहते हैं, तो यहाँ पे माइनस ये ए ऑप्शन हो जाएगा आपका।
सेवेंटी सेवन नंबर है, एक्स अक्ष पर किसी बिंदु का वाई नियामक होता है, तो सेवेंटी सेवन का आपका ऑप्शन हो जाएगा सी, जीरो होता है। अरे एक्स और दोनों तो वाई जीरो ही होता है एक बिंदु पर। ये कौन से चतुर्थांश में है, तो ये चतुर्थांश ऐसे होता है, एक्स का मान प्लस में इधर होता है और माइनस में इधर होता है, यानी चतुर्थांश में चार नंबर पे है, ये चतुर्थ में है, ठीक है, ऑप्शन डी आपका हो जाएगा। यहाँ पे देखिए कि बोल रहा है कि एक्स अक्ष से बिंदु तीन कमा पाँच की दूरी होगी, तो एक्स अक्ष से तीन कमा पाँच की दूरी आपका कौन हो जाएगा, पाँच होगा, यानी कि सेवेंटी नाइन का आपका ए नंबर हो जाएगा, सेवेंटी नाइन का ए। अब अस्सी नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अस्सी नंबर क्वेश्चन है, मूल बिंदु से दूरी एक्स कमा वाई का होगा, तो जब ये बीच मूल बिंदु यहाँ जीरो कमा जीरो मानेगा, निकालिएगा बीच की दूरी, तो आपका बी ऑप्शन सही होगा। एट्टी वन यहाँ पे ये इसका फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला भर के जब निकालिएगा आपका एट्टी वन का, तो हो जाएगा आपका option C, C by A के हिसाब से। यहाँ देखिए एटी टू नंबर देखिए, एटी टू का हो जाएगा आपका option number C minus four, solve कीजिएगा तो आपको निकलेगा इससे दोनों में गुणा करके। यहाँ देखिए एटी थ्री नंबर जो क्वेश्चन है यहाँ पे दे दिया आपका बहुलक और कह रहा है कि एक दूसरे के व्युत्क्रम है, तो व्युत्क्रम का मतलब होता है उल्टा, अगर पहला वाला अल्फा है तो दूसरा वन बाई अल्फा हो जाएगा, और इस हिसाब से एटी थ्री नंबर का जब आप निकालिएगा तो आपका ऑप्शन ए सही होगा। एट्टी फोर नंबर देखिए, अगर इसका दो गो शून्य एक दिया है इतना, तो कौन सा सही होगा, एट्टी फोर का आपका ऑप्शन हो जाएगा, ये दोनों माइनस में आएगा जब सॉल्व कीजिएगा तो। एटी फाइव नंबर क्वेश्चन में इसमें कितना हल होंगे, तो जब ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू और सी वन बटा सी टू के रूल को जब आप फॉलो कीजिएगा तो आपका ऑप्शन नंबर बी कोई हल नहीं होगा, क्योंकि पहला वाला ही आपका बराबर नहीं होगा। एटी सिक्स नंबर का आपका ऑप्शन हो जाएगा B is not equal to six. Eighty seven number का आपका ऑप्शन हो जाएगा ए, एट्टी सेवन का हो जाएगा ए शून्य। यहाँ पे जब यहाँ लिख रहा है कि समीकरण के समानांतर रेखा होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि जब दो लाइन समानांतर होगी, आपको समझाए थे हम, तो जब दो लाइन समानांतर एक जगह भी नहीं कट रहा है, अगर एक जगह कटेगा तो इसका एक हल, एक लाइन पर दूसरा लाइन अगर है तो बहुत जगह कटा है तो अनेक हल, और ये लाइन समानांतर है तो एक भी हल नहीं, यानी शून्य हो जाएगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा है कि y माइनस फोर बराबर जीरो का आरेख कैसा होगा, 88 नंबर का ऑप्शन एक्स अक्ष के समानांतर होगा। कैसे, तो जब y बराबर हो जाएगा फोर और ये होता है y मान लीजिए यहाँ फोर है तो ये लाइन खींचिएगा फोर ऐसे, तो एक्स अक्ष के ही तो समानांतर आ रहा है। 89 नंबर इसमें कौन सा एक्स और वाई का वैल्यू होगा, तो 89 नंबर का आपका हो जाएगा डी। 90 नंबर यानी 90 नंबर देखते हैं, इसमें से कौन सा द्विघात बहुपद नहीं है, तो जब ये 90 नंबर का निकालेंगे तो सी नहीं है, क्योंकि यहाँ गुणा करने पर दो एक्स स्क्वायर होगा, लाने पर एक्स स्क्वायर कट जाएगा। 91 नंबर क्वेश्चन जब यहाँ भरिएगा ए ए बराबर बी की प्लस आर एक एल्गोरिथम है यूक्लिड वाला, ठीक है, तो 91 नंबर का आपका हो जाएगा ए सही।
92 नंबर का दो का गुणांक यहाँ पे पावर दो होगा घातांक, जब देखिएगा अभाज्य गुणनखंड तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो का घातांक दो होगा। जब तोड़िएगा एक सौ छप्पन को तो इसमें दो आएगा दो बार, यानी दो का घातांक दो ही होगा। इसमें से पूछा जा रहा है कि कौन सा अपरिमेय संख्या नहीं है, 93 नंबर का क्वेश्चन, तो ये वाला आपका नहीं है, बाकी सब अपरिमेय संख्या है, ठीक है। 94 नंबर जब इसका निकालिएगा, ये शांत अशांत वाला यही रूल है, ठीक है, इसमें हम बताए भी थे। तो 94 नंबर का आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, जिसके नीचे दो और पाँच हो, पावर एम और एन हो। यहाँ पे कौन सा परिमेय संख्या है, तो यहाँ दिख रहा है परिमेय संख्या है, क्योंकि सौ का वर्गमूल दस होता है, दस और दस बीस, बीस से क्या है, परिमेय संख्या है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है यहाँ कौन सा शांत है, तो शांत डायरेक्ट दिख रहा है कि नीचे इसको तोड़िएगा तो ये हो जाएगा, सोलह सौ तोड़िएगा तो हो जाएगा, और ये ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। 97 नंबर है, इसमें इसका क्या आंसर होगा, तो जब 97 नंबर बनाइएगा तो आपका ऑप्शन एक होगा, क्योंकि इसका गुणनफल इसके एच सी एफ गुणे एल सी एम, ये फॉर्मूला होता है एच सी एफ गुणे एल सी एम बराबर क्या होता है, ए बी, यानी दो संख्याओं का गुणनफल कटाइएगा तो वन ही होगा। 98 नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे आपका ऑप्शन बी होगा 98 नंबर का। 99 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक है, यानी कि यौगिक संख्या है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन 99 का हो जाएगा बी, इसको कंपोजिट नंबर भी कहते हैं, ठीक है। 100 नंबर क्वेश्चन, अभाज्य संख्या यानी कि प्राइम नंबर देखना है, तो ये डी ऑप्शन हो जाएगा। तो उम्मीद कर रहे हो कि आप मिलाए होंगे, और जितना सही हुआ आप प्लीज़ इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आप कितना नंबर तक सही बनाए हैं।